लॉन्ग क्वेश्चंस की ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ, आप लोग incomefromhouseproperty की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, उसमें एक इंट्रोडक्शन वीडियो भी है, उससे आपको सब कुछ क्लियर हो जाएगा। Question number 3, compute the net annual value in the following cases. कहने का मतलब कि एनुअल वैल्यू निकालना है। तीन केस दे रखा है और हमको पता है दो तरीके से कैलकुलेट होता है house incomefromhouseproperty. कैसे? एक होता है house not covered under rent control act और एक होता है house covered under rent control act. तो कैसे पहचानेंगे कौन सा कवर्ड वाला है कौन सा नॉट कवर्ड वाला है? अगर क्वेश्चन में स्टैंडर्ड रेंट गिवन है तो हम मानेंगे कि वो house covered under rent control act वाले फॉर्मूले से सॉल्व होगा। ठीक, तो यहाँ पहले आप चेक करो, हाउस 1 में भी स्टैंडर्ड रेंट है, हाउस 2 में भी है, हाउस 3 में भी है, यानी कि ये तीनों के तीनों ही किस फॉर्मूले से सॉल्व होंगे? House covered under rent control act से सॉल्व होंगे। ठीक है, फेयर रेंट दे रखा है, municipal value, standard rent, actual rent दे रखा है, receivable if property remains let out throughout the previous year, कहीं भी वैकेंसी के बारे में कुछ नहीं बोला तो हम मानेंगे पूरे साल का ही रेंट दे रखा है ये सब। अनरियलाइज रेंट, कंडीशन सेटिस्फाई, ये लेस करना होता है हमको। और है local taxes paid by owner in previous year. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये ध्यान रखो। अगर क्वेश्चंस में, क्वेश्चन में जैसे आपको दे रखा है लोकल टैक्सेस अब अनपेड है तो आप लेस नहीं करोगे। ठीक, दूसरी चीज, अगर प्रीवियस ईयर में पेड है तभी, कहने का मतलब पेड होना चाहिए और प्रीवियस ईयर में ही पेड होना चाहिए, तभी आप इसको ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से लेस करोगे, नहीं तो नहीं करोगे। तीसरी चीज, ओनर के द्वारा ही पेड होना चाहिए। ठीक है, तो तीन चीज याद रखना लोकल टैक्स से रिलेटेड। पहला तो वो पेड होना चाहिए, ठीक, दूसरा तो वो प्रीवियस ईयर में ही पेड होना चाहिए, और तीसरा वो ओनर के द्वारा ही पेड होना चाहिए। जैसे कई बार क्वेश्चन में दे देता है local taxes paid by ten, जो मतलब किराएदार है उनके द्वारा, तो फिर आप पेड है तो भी आप लेस नहीं करोगे क्योंकि ओनर के द्वारा, अ, पे होना चाहिए। तो ये तीनों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए। ठीक है, पेड होना चाहिए, प्रीवियस ईयर में पे होना चाहिए और ओनर के द्वारा ही पे होना चाहिए। देखिए हाउस कवर्ड वाले में क्या करते हैं हम, म्युनिसिपल वैल्यू लेते हैं, एक्चुअल रेंट और फेयर रेंट, इन तीनों में से जो भी ग्रेटर होता है उसको हम ग्रेटर 1 नाम देके यहाँ लिख देते हैं। उसके बाद फिर एक्चुअल रेंट और स्टैंडर्ड रेंट, इन दोनों में से जो भी ग्रेटर है उसको ग्रेटर 2 नाम देके हम यहाँ लिख देंगे। फिर उसके बाद इन दोनों अमाउंट में से जो भी लोअर होगा वही हो जाएगा ग्रॉस एनुअल वैल्यू और आप यहाँ लिख देना। ठीक, उसके बाद तीन चीज लेस करते हैं, municipal taxes paid by owner, अभी मैंने बताया म्युनिसिपल टैक्सेस वाला कि पे भी होना चाहिए, ओनर के द्वारा पे होना चाहिए और प्रीवियस ईयर में ही पे होना चाहिए। तो इन तीनों पॉइंट को ध्यान रखना। अगर क्वेश्चन में सिर्फ लिख दिया municipal taxes, अ, पेड बाय पेड लिखा है तो आप मानना कि वो सारी कंडीशन सेटिस्फाई है, लेकिन कई बार क्वेश्चन में इसीलिए दे देता है, जैसे लिख देगा कि म्युनिसिपल टैक्सेस पेड तो हुआ है लेकिन उस प्रीवियस ईयर में नहीं पे हुआ है तो आप नहीं लोगे। ठीक है, म्युनिसिपल टैक्सेस पेड तो लिखा है लेकिन लिख दिया कि पेड बाय जो टेनेंट है उनके द्वारा पे हुआ है, ठीक है, तो भी आप नहीं लोगे, ठीक। तो ये सब चीज ध्यान रखना कि म्युनिसिपल टैक्सेस पेड होना चाहिए, ओनर के द्वारा पे होना चाहिए और प्रीवियस ईयर में ही पे होना चाहिए, तो ले लेना। फिर उसके बाद वैकेंसी अगर कोई है तो यहाँ ले लेना उतने मंथ्स की, और अनरियलाइज रेंट अगर दिया हुआ है तो वो ले लेना यहाँ पे। तीनों को ऐड करके आप आउटर कॉलम में लिखो और ग्रॉस एनुअल वैल्यू से लेस करो, आपका आ जाएगा एनुअल वैल्यू। तो जैसा कि आप देख रहे हो कि तीनों में ही बस वही चीज पूछा है कि एनुअल वैल्यू, और तीनों में ही स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है, मतलब कि कवर्ड वाले फॉर्मूले से सॉल्व होगा, इसलिए मैं केवल हाउस वन को सॉल्व करके दिखा रहा हूं, हाउस टू और हाउस थ्री आप खुद से सॉल्व करना सेम फॉर्मूले से, ठीक है। इस वीडियो में मैं सिर्फ हाउस फर्स्ट को ही समझा रहा हूँ, हाउस सेकंड और हाउस थर्ड आप खुद से करना, क्योंकि सब कुछ सेम है, सारे पर्टिकुलर सेम है, तीनों में स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है, यानी कि कवर्ड वाले फॉर्मूले से सॉल्व होगा, तो तीनों कराने का कोई मतलब नहीं, बस फर्स्ट करा रहा हूँ, सेकंड थर्ड कर लेना आप, ठीक है। तो सॉल्यूशन देखते हैं थर्ड का। सबसे पहले आप लिख लो, यहाँ पे incomefromhouseproperty नहीं कैलकुलेट करना है, सिर्फ और सिर्फ एनुअल वैल्यू तक ही हमको जाना है। तो एनुअल वैल्यू हम किसका कर रहे हैं, हाउस फर्स्ट का, ठीक है। तो ये क्योंकि कवर्ड वाला है तो स्टैंडर्ड रेंट दे रखा है, तो इसलिए आप इस वाले फॉर्मूले सॉल्व करोगे म्युनिसिपल वैल्यू, फिर उसके बाद आप लोगे एक्चुअल रेंट, फिर उसके बाद आप लोगे फेयर रेंट, ठीक है। अब इन तीनों अमाउंट को पहले लिख लो। हाउस फर्स्ट का म्युनिसिपल वैल्यू कितना है, seventy two thousand rupees. Actual rent house first का कितना है, तो one lakh twenty thousand rupees, वो भी लिख लो आप यहाँ पे। उसके बाद फेयर रेंट कितना दे रखा है हाउस फर्स्ट का, तो एटी फोर थाउजेंड रुपीज है, ठीक। उसके बाद हम क्या करते हैं, इन तीनों में से जो भी ग्रेटर है उसको हम ग्रेटर फर्स्ट नाम देके यहाँ लिख लेते हैं आउटर कॉलम में, तो one lakh twenty thousand greater है, हमने यहाँ लिख लिया, ठीक। उसके बाद हम लेते हैं एक्चुअल रेंट और फिर स्टैंडर्ड रेंट, क्योंकि ये कवर्ड वाला है ना। तो एक्चुअल रेंट कितना है, एक्चुअल रेंट है one lakh twenty thousand rupees, यहां लिख लो आप। उसके बाद स्टैंडर्ड रेंट वो कितना है, एटी थाउजेंड रुपीज, यहां लिख लो आप, ठीक। अब इन दोनों में से जो भी ग्रेटर है उसको आप नाम दोगे ग्रेटर टू और यहां लिख दो, तो one lakh twenty thousand rupees आ गया, ठीक। उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हम लिखते हैं whichever is lower in one and two, वो हो जाता है हमारा ग्रॉस एनुअल वैल्यू, यानी कि जी ए वी।
मतलब कि ये फर्स्ट और ये सेकंड, इन दोनों अमाउंट में से जो भी लोअर अमाउंट होगा वही होगा ग्रॉस एनुअल वैल्यू। और आप देख रहे हो यहाँ दोनों ही सेम है, तो इसका मतलब कोई भी लिख दो आप, वही बात होगा। लोअर लेते हैं ना तो दोनों ही बराबर है, यहाँ पे यहाँ लिख लो, तो उसमें कंफ्यूज ना होना कि अब बराबर हो गया तो क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप इसको ऐसे लिख दो, ग्रॉस एनुअल वैल्यू आपका हो गया one lakh twenty thousand rupees, ठीक है। फिर आप लेस करते हो तीन चीज। सबसे पहले municipal taxes paid by owner, ठीक। फिर लेते हैं हम वैकेंसी, फिर हम लेते हैं अनरियलाइज रेंट, ठीक है। क्वेश्चन में बोल रखा है म्युनिसिपल, वही लोकल टैक्सेस ही म्युनिसिपल टैक्सेस है, ठीक है। तो local taxes paid by the owner in previous year, फिर से बता रहा हूं, तीनों चीज ध्यान रखना। टैक्सेस पेड भी होने चाहिए, प्रीवियस ईयर में ही पे होने चाहिए और ओनर के द्वारा पे होने चाहिए, ठीक है। कई बार आगे जब, जब आप लॉन्ग क्वेश्चन करोगे तो आप देखोगे ये चीज कि भाई क्वेश्चन में लिख दिया municipal tax paid by tenant का नाम लिख दिया, तो आप समझ जाना कि अरे टेनेंट ने पे किया है, हमको नहीं लेस करना है क्योंकि सिर्फ ओनर वाला ही लेस करते हैं हम, ठीक है। और, अ, कई बार लिख देगा म्युनिसिपल टैक्सेस अनपेड, तो आप मत लेना। फिर लिख देगा कि म्युनिसिपल टैक्सेस पेड तो हुआ है लेकिन प्रीवियस ईयर में नहीं पे हुआ है, तो मत ले लेना, ठीक है। तो ये तीन चीज आप माइंड में रखोगे तो कभी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो कितना है लोकल टैक्सेस, छह हजार रुपए। अभी आप इनर कॉलम में लिखो। फिर क्या वैकेंसी रही थी पूरे साल में, कोई भी नहीं गिवन है तो नहीं मानेंगे, ठीक है, तो नील कर दो इसको। उसके बाद अनरियलाइज रेंट दिया दे रखा है तीनों हाउस में, तो हाउस फर्स्ट में कितना है unrealise rent, thirty thousand rupees, और कंडीशन सेटिस्फाइड है, थर्टी थाउजेंड रुपीज आप यहाँ लिख लो, और कुछ है नहीं। थर्टी थाउजेंड और सिक्स थाउजेंड को आप ऐड करो और यहाँ पे लिख लो, ठीक। फिर उसके बाद हम लेस करते हैं इसको, तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड यानी कि जो हमारा ग्रॉस एनुअल वैल्यू है उसमें से हम ये लेस करेंगे, ये कितना आ गया एट्टी फोर थाउजेंड रुपीज, ठीक है। क्वेश्चन ने बस एनुअल वैल्यू ही पूछा है तो आप यहीं रुक जाना, उसके बाद कुछ निकालने की जरूरत नहीं है। अगर incomefromhouseproperty पूछता तो अभी हम और आगे भी जाते, ठीक। एकदम सेम इसी तरीके से आप निकालना, सेकंड का भी आ जाएगा, थर्ड का भी आ जाएगा, ठीक है।